आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आपके लिए लेकर आए हैं एक लॉन्ग टर्म का बहुत बढ़िया stock, SAIL, steel authority of India limited. एक गवर्नमेंट का पीएसयू है और देखिए कंपनी इतनी अच्छी है कि जो भी गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट चलते हैं, चाहे वो ब्रिज बनाने का काम हो, चाहे वो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी हो, सब में ज्यादातर sail के ही स्टील का यूज होता है। तो लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छी है। गवर्नमेंट के आगे आने वाले समय में प्रोजेक्ट बहुत बड़े-बड़े चलेंगे, जिसके चलते हुए ये सारे के सारे स्टॉक्स तेजी का रुख दिखाएंगे। चलिए चलकर समझते हैं इसके क्या हमारे पास स्पेशल खबर है आपके लिए। तो सबसे पहले बताएं, इनका डेप्ट रिडक्शन का एक बहुत बड़ा प्लान चल रहा है। अभी करंट मार्केट में अगर देखा जाए तो दिसंबर में इनका डेप्ट का स्ट्रक्चर करीब करीब पचास हजार करोड़ का है। इनका टारगेट है इस फाइनेंशियल ईयर एंड यानी कि मार्च एंड तक इसको चालीस हजार करोड़ का कर देंगे। तो दस हजार करोड़ का डेप्ट का रिडक्शन का प्लान है, उसको बोल सकते हैं बीस परसेंट अपना डेप्ट रिड्यूस करेंगे तो बीस परसेंट ऑपरेशन एफिशिएंसी भी आएगी। आगे आने वाले समय में ये वॉल्यूम इंक्रीज करने की कोशिश करेंगे अपना जो थ्रूपुट है उसको बढ़ाकर, जिसकी वजह से आगे ये स्टॉक और तेज चलेगा। दोनों चीजें बढ़ेंगी, वॉल्यूम भी बढ़ेगा और साथ ही साथ में इनका मार्जिन भी बढ़ेगा, जिससे स्टॉक मार्केट के लिए बहुत बढ़िया रहेगा जो स्टॉक होल्डर्स है इसके। और इनका जो बीजीआर एनर्जी के साथ कॉन्ट्रैक्ट है, एक्सक्लूसिव कॉन्ट्रैक्ट है, उसमें भी बहुत अच्छी खबर है। उसके लिए हमने अपना वीडियो बनाया, चाहे तो आप उसको देख सकते हैं। इसमें बीजीआर एनर्जी को लॉन्ग टर्म के लिए एक पॉजिटिव मोमेंटम बन रहा है। एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है जिसके अकॉर्डिंगली बीजीआर जो बॉयलर्स बनाते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन तक बहुत तेजी से ग्रोथ करेंगे उनकी। तो ये बढ़िया खबर रहेगी आने वाले समय में। अगर टेक्निकल की बात की जाए तो देखिए टेक्निकल की दृष्टि से sail जो है एक बहुत ही पॉजिटिव मोमेंटम में है। अगर हम थर्सडे का मार्केट देखें तो आठ दशमलव नौ करोड़ शेयर हैंड एक्सचेंज हुए हैं, बीस परसेंट से कम की डिलीवरी है। जनरली इसमें इंट्राडे ट्रेडिंग बहुत ज्यादा होती है। तो अगर sail का हम इंट्राडे चार्ट देखें तो आज मॉर्निंग पहले हाफ में काफी तेजी रुक रहा। देखिए यहां से यहां तक गया और फिर उसके बाद में दोपहर के बाद इसने एक डाउनवर्ड चैनल बनाना शुरू किया। देखिए ऐसे, तो जो लोग यहां पर हो सकता है कुछ ट्रैप हुए हो, वहां फंस गए हो मॉर्निंग सेकंड हाफ में, जो लोग लॉन्ग गए हो उनको इंट्राडे में स्क्वायर ऑफ करना पड़ेगा अपना यहां पर लॉस के साथ में। पर इन जनरल sail एक बढ़िया स्टॉक है। अगर आप इसका लॉन्ग टर्म का चार्ट देखते हैं तो देखिए यहां से इसने एक अपवर्ड जर्नी जैसे शुरू की है। इंट्राडे के बेसिस की नहीं बात करें, अब यहां पर हम लॉन्ग टर्म चार्ट की बात करें तो देखिए ये एक बहुत बढ़िया इसका अपवर्ड ट्रेजेक्टरी का चैनल बन रहा है और ये इसी चैनल को मेंटेन करके ऊपर बढ़ने की कोशिश कर रहा है, जो कि एक अच्छा साइन है। आगे आने वाले समय में ये हो सकता है सत्तर के लेवल तक भी पहुंच जाए। वहीं पे अगर हम बुलिंजर बैंड के बेसिस पर देखें तो बुलिंजर बैंड नैरो हो रहा है, जो कि एक अच्छा साइन है, और कंसोलिडेशन किया उसके बाद में अब ये यहां से एक बार सिक्सटी टू निकलेगा तो फिर से ऊपर जाने की तैयारी करेगा। अगर नीचे का सपोर्ट देखा जाए तो पचपन का एक सपोर्ट है।
अब अगर हम यहाँ पर इसकी बात करें कि आरएसआई जब इतना तेज हो जाता है फिर क्यों होता है, तो वहां से करेक्शन हुआ है। देखिए 60 के आसपास से करेक्शन होकर 53 तक चला गया था, वहां से फिर से बढ़ना शुरू हुआ है। सेवन, अब ये आरएसआई 72 के आसपास है। तो करंट मार्केट प्राइस पर मत खरीदिए, थोड़ा रुकिए, कूल ऑफ होने दीजिए, तब जाके ये टेक्निकल बता रहे हैं कि उसको खरीद सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। Please consult your financial adviser before investing and trading. अब अगर हम बात करें इसके मार्केट कैपिटलाइजेशन की दृष्टि से, ये एक मिड कैप कंपनी की कैटेगरी में आता है। 24 करोड़ के आसपास, 24,000 करोड़ के आसपास इनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन है। अब यहीं पर अगर हम इसकी सेल्स की बात भी करें तो देखिए सेल्स की दृष्टि से इनका जो रेवेन्यू जनरेट हो रहा है वो आने वाले समय में और फर्दर एनहांस करेगा। इनकम स्टेटमेंट अगर देखेंगे तो देखिए इनकम स्टेटमेंट की दृष्टि से इनकी सेल्स की जो है 9000 करोड़ के आसपास की हुई है जून के क्वार्टर में, और उसकी तरह चलते हुए प्रॉफिटेबिलिटी वहां नहीं है, लॉस है करीब करीब 1200 करोड़। तो देखा जैसे आपने सेल्स की दृष्टि से आगे आने वाले समय में सेल्स तेजी से बढ़नी चाहिए। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात की जाए तो देखिए यहाँ पर प्रमोटर के पास में 75% के आसपास होल्डिंग है और आप हम जैसे लोगों के पास मात्र 8% की होल्डिंग है। तो चाहे तो आप इसमें होल्डिंग बढ़ा सकते हैं अपनी। अगर कंक्लूजन की बात की जाए, इसके लेवल्स अभी 80 के लेवल पर खरीदने की इसको सलाह नहीं करेंगे। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड है खरीदने के लिए तो देखिए दोस्तों सबसे अच्छा लेवल जो इसका खरीदने के लिए होगा वो करीब करीब 50 और 42 की रेंज में होगा। तो ये दो लेवल आपको समझा रहे हैं, अपने चार्ट पर मार्क करके रखिएगा। कभी भी अगर 50 के आसपास आता है या फिर 42 के अंदर आता है तो आप यहां पर इसको खरीदने की कोशिश कीजिए। इस रेंज में स्टैगर्ड मैनर में खरीदिए, लॉन्ग टर्म के लिए ये बहुत बढ़िया स्टॉक है, आपको मल्टी बैगर बना के देगा। हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी की active intraday trade service provide करते हैं eight thousand rupees per month के चार्जेस पर। आप चाहें तो उसको यूज कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.